इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Apxmin 400 Tablet एक एंटीबायोटिक है जो यकृत एन्सेफेलोपैथी का इलाज करता है, एक ऐसी स्थिति जिसमें यकृत रक्त से हानिकारक विषाक्त पदार्थों को निकालने में विफल रहता है, जिससे मस्तिष्क क्षति होती है। लक्षणों में आंदोलन, भ्रम, मांसपेशियों की समस्याएं, बोलने में कठिनाई और कभी-कभी कोमा शामिल हैं। Apxmin 400 Tablet का उपयोग वयस्कों और बच्चों में डायरिया यानी कि आईबीएसडी के साथ संक्रामक दस्त और चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम के इलाज के लिए भी किया जाता है। इस दवा का उपयोग अकेले या अन्य दवाओं के संयोजन में किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, अधिमानतः एक ही समय पर प्रत्येक दिन। इसका उपयोग डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लें और जब तक आपको निर्धारित किया गया है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। इसे जल्दी रोक देने से संक्रमण वापस आ सकता है और इलाज में मुश्किल हो सकती है। कुछ लोगों को उल्टी, सिरदर्द, चक्कर आना और मतली जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। ये दुष्प्रभाव आमतौर पर अस्थायी होते हैं और उपचार के दौरान दूर हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होंगे। इस दवा के कारण आपका पेशाब लाल रंग का हो सकता है, लेकिन यह सामान्य और हानिरहित है। इस दवा के साथ इलाज शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, स्तनपान कर रही हैं या किसी लीवर, किडनी या हृदय की समस्याओं से पीड़ित हैं, या यदि आपको किसी दवा से एलर्जी है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।